नमस्कार दोस्तों, हमेशा की तरह इस वीडियो में हम देखेंगे Nifty और bank nifty के एनालिसिस की कल के ट्रेडिंग सेशन 27 january के लाइव मार्केट में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे लिए रहने वाले हैं। साथ में कुछ intraday stocks भी देखेंगे जिन्हें आप लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके और आप लोग प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला नया वीडियो आप लोग सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारा टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में जो भी trading setup रहता है वो मैं आपके साथ में telegram channel पे शेयर करता रहता हूं, तो एक बार आप लोग हमारा telegram channel है वो ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सबसे पहले bank Nifty इंडेक्स को एंड उसके बाद में हम लोग देखेंगे Nifty 50 इंडेक्स एंड कुछ intraday stocks. दोस्तों हमने यहाँ पे bank Nifty का चार्ट ओपन कर रखा है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम हमने यहाँ पे एंटर कर रखा है। एक बार हम लोग देख लेते हैं कि bank Nifty में किस तरीके का मूवमेंट हमारे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों bank Nifty की, जो बयालीस सात सौ का ऊपर की साइड में एक देखिए मेजर रेजिस्टेंस जोन था प्रीवियस, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं bank Nifty इस जोन में चल रहा था, बयालीस सात सौ का एक रेजिस्टेंस जोन था और नीचे की साइड में इकतालीस आठ सौ का एक सपोर्ट लेवल था, जिसमें मार्केट कंटिन्यू इसी जोन में चल रहा था। और उसके बाद में दोस्तों मार्केट ने देखिए यहाँ पे, यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद में इकतालीस आठ सौ के पास में सपोर्ट लेने के बाद में यहाँ से एक लो लगाने के बाद में कंटिन्यू एक ट्रेंडिंग मार्केट आपको देखने को मिल रहा था। ऊपर की साइड में ये ट्रेंड लाइन और नीचे की साइड में ये ट्रेंड लाइन, इसी चैनल में मार्केट है वो आपको देखने को मिल रहा था। ऊपर की साइड में देखिए यहाँ पे एक हाई लगाया और उसके पास में यहाँ पे एक हाई लगाया, दोनों हाई यहाँ पे आपको एक साथ देखने को मिले, जो एक डबल टॉप बने। और उसके बाद में मार्केट ने इस नीचे वाली ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट किया और प्रीवियस डे आपको एक अच्छा खासा डाउनफॉल मार्केट में आपको देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों हम यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर का जो रेजिस्टेंस जोन था बयालीस सात सौ का जो प्रीवियस जोन था एक, इसमें मार्केट चल रहा था, इसको ब्रेकआउट करने के बाद में मार्केट यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया ऊपर की साइड में और मार्केट फिर से नीचे आके और नीचे वाला जो सपोर्ट जोन है इकतालीस आठ सौ का सपोर्ट है, इसको भी मार्केट ने नीचे की साइड में ब्रेकडाउन कर दिया है। अब हम लोग किस तरीके से कल के ट्रेडिंग सेशन में इंट्राडे में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, ये हम सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों bank Nifty की जो फाइनल क्लोजिंग है वो आई है दोस्तों 41,680 के आसपास में फाइनल क्लोजिंग है। और यदि मार्केट दोस्तों देखिए नीचे की साइड में इकतालीस पाँच सौ पचानवे का जो लेवल है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो एक लो बनाया है मार्केट ने 41,600 के आसपास में एक लो है और इस और ऊपर की साइड में देखिए 41,000 एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव ये जो ऊपर की साइड में हाई है, इसके बीच में इस रेंज को आप लोग यहाँ पे मार्क कर लीजिएगा, जहाँ पे मार्केट ने एंडिंग टाइम में एक यहाँ पे साइडवेज थोड़ा सा मोमेंटम दिखा है। इसी जोन में मार्केट यदि ओपन होता है, फ्लैट ओपन होता है, इसी जोन में ओपन होता है, तो सबसे पहला दोस्तों आपके लिए बेस्ट ट्रेडिंग सेटअप रहेगा। यदि मार्केट इस जोन में ओपन होता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस रेंज के अंदर मार्केट ओपन होता है, तो सबसे बेस्ट आपके लिए ट्रेडिंग सेटअप रहेगा। देखिए यदि मार्केट इसमें ओपन होता है और थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लेने के बाद में, पोज लेने के बाद में जिस साइड भी ब्रेकआउट आता है, जैसे कि नीचे की साइड में ब्रेकआउट आता है, तो सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए कि आप लोग यहाँ पे ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। और आपका जो फर्स्ट टारगेट रहेगा दोस्तों वो रहेगा इकतालीस तीन सौ बीस का लेवल आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है नीचे की साइड में। यदि इस जोन में ओपन होने के बाद में नीचे ब्रेक करता है तो इकतालीस तीन सौ बीस का सबसे पहला टारगेट रहेगा और उसके बाद में दोस्तों आपके लिए रहेगा इकतालीस सौ का आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। तो ये दोनों टारगेट आप लोग कल के लिए प्लान कर सकते हैं। यदि आप लोग सेलिंग साइड के लिए जाना चाहते हैं, मार्केट फ्लैट ओपन होता है bank Nifty में, तो आप लोगों को इकतालीस तीन सौ बीस एंड इकतालीस सौ का लेवल सबसे पहले आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। यदि मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है और ऊपर की साइड में जाता है, जैसे कि ये ऊपर वाला यहाँ पे हाई बना रखा है मार्केट ने, इस रेंज को ब्रेकआउट करता है, तो आप लोग ऊपर की साइड में भी जा सकते हैं। बट आप लोग ऊपर की साइड में देखिए छोटे छोटे टारगेट आप लोग यहाँ पे लेते रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ऊपर की साइड में इकतालीस दो सौ का एक रेजिस्टेंस जोन है। यहाँ पे मार्केट आने के बाद में यदि थोड़ा सा साइडवेज होता है और उसके बाद में फिर से ब्रेकआउट करता है, तो फिर आपको इकतालीस बयालीस सात सौ का लेवल आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं बयालीस सात सौ का फिर से आपको लेवल देखने को मिल सकता है। बट दोस्तों हम यहाँ पे एक्सपेक्ट करेंगे कि यदि मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद में इस रेंज को ऊपर की साइड में ब्रेकआउट करता है, तो आपको बयालीस दो सौ साठ ये टारगेट आपको लास्ट रखना है। यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग है वो कर लेना है, क्योंकि दोस्तों आप लोग ऊपर की साइड में ये जो हाई बना रखा है मार्केट ने ऊपर की साइड में, यहाँ से लेके और नीचे का लो बना रखा है, यहाँ तक आप लोग फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाओगे तो आपको 0.5 का जो रिट्रेसमेंट आता है वो फिक्स आपको यहाँ पे बयालीस दो सौ साठ के आसपास में मिलेगा, जो प्रीवियस आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सपोर्ट जोन है। और इससे पहले भी आप लोग यहाँ पे देखोगे तो मार्केट ने इस जोन को काफ़ी बार रेस्पेक्ट दी है। यहाँ पे भी आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पे मार्केट ने एक रेजिस्टेंस एक्ट किया है और यहाँ पे इस जोन में आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट ने सपोर्ट लिया है। तो प्रीवियस ये जोन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यदि मार्केट इस रेंज में ओपन होने के बाद में ऊपर की साइड में ब्रेकआउट करता है तो बयालीस दो सौ साठ का लेवल आपको प्रॉफिट के तौर पे मिल सकता है। और इसी जोन से देखिए यहाँ पे ओपन होने के बाद में, यहाँ पे आने के बाद में इसी जोन से मार्केट फिर से नीचे की साइड में ट्रेंडिंग मूवमेंट है वो दे सकता है। यदि मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद में नीचे गिरता है तो आपको एक अच्छा खासा डाउनफॉल फिर से देखने को मिल सकता है। बट दोस्तों हम यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट ने प्रीवियस डे में एक अच्छा खासा फॉल ऑलरेडी आपको यहाँ पे दिखा दिया है। तो कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट है वो ज़रूर ले सकता है। इतना ज़्यादा गिरने के बाद में यहाँ पे इस तरीके से रिट्रेसमेंट ले सकता है और उसके बाद में फिर से आपको यहाँ पे एक डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। तो यदि मार्केट देखिए फ्लैट ओपन होता है और इस तरीके से ऊपर की साइड में जाता है तो आप लोग इसी तरीके से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कीजिएगा और उसके ब्रेकआउट पे आप लोग सेलिंग साइड में फिर से अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं bank Nifty इंडेक्स में। और यदि मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन होता है, इस जोन में मार्केट ओपन होता है, तो आपको बयालीस दो सौ साठ के आसपास में कोई भी बियरिश कैंडल का वेट करना है। जैसे कि यदि मार्केट बयालीस दो सौ साठ के आसपास में आता है, आपको कोई भी शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल देखने को मिलती है, या फिर आपको स्मॉलर टाइम फ्रेम में कोई भी हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न मिलता है, कोई भी आपको डबल टॉप देखने को मिलता है, तो फिर आप लोग उस रेंज के हिसाब से आप लोग डाउन साइड के लिए ट्रेड कर सकते हैं। यदि मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो लाइव मार्केट में जो भी प्राइस सेक्शन बनेगा, जो भी सेटअप बनेगा, उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना है। ज़बरदस्ती की ट्रेड में आपको कोई भी एंट्री है वो नहीं लेना है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट बहुत ही ज़्यादा गिर चुका है। तो आप लोगों को यहाँ पे लाइव मार्केट में जो भी प्राइस सेक्शन बनता है गैप डाउन ओपन होने पे, उसी के हिसाब से आपको bank Nifty में ट्रेड करना है। इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें तो दोस्तों नीचे की साइड में देखिए, ये जो लो बनाया मार्केट ने, ये इकतालीस पाँच सौ पिचानवे के आसपास में, इसको ब्रेक करेगा तो हम लोग यहाँ पे नीचे की साइड में ट्रेड करेंगे और हमारा टारगेट इकतालीस तीन सौ बीस का रहेगा और नीचे की साइड में इकतालीस सौ का रहेगा। उसके बाद में दोस्तों हमारा जो टारगेट रहने वाला है वो रहेगा दोस्तों चालीस हज़ार आठ सौ पचास का लेवल है। ध्यान रखिएगा दोस्तों चालीस हज़ार आठ सौ पचास ये लेवल हमारे लिए एक बाइंग जोन है, जहाँ पे प्रीवियस डे में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको अच्छी खासी रैली देखने को मिली है चालीस आठ सौ पचास के आसपास में। तो यदि मार्केट किसी भी रीजन से चालीस आठ सौ पचास के आसपास में आता है तो आप लोग एक बार ज़रूर छोटा सा स्टॉप लॉस एंटर करके और आप लोग बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं और आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। और यदि मार्केट यहाँ पे आता है चालीस आठ सौ पचास के आसपास में आता है, एक बार ऊपर चला जाता है, फिर से इस जोन के आसपास में आता है, तो फिर से आपको ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी दोस्तों काफ़ी बार टेस्ट हो जाता है कोई भी जोन तो वो वीक हो जाता है। जैसे कि आपने यहाँ पे देखा है कि ये जो जोन था दोस्तों, आपने देखा इकतालीस आठ सौ का लेवल था। ये मैंने आपको पहले ही बताया था प्रीवियस वीडियोस में कि ये जोन दोस्तों काफ़ी बार यहाँ पे टेस्ट हो चुका है। यहाँ से मार्केट यदि ऊपर गया है, फिर से इस जोन के आसपास में मार्केट आएगा तो इस जोन को भी मार्केट है वो ब्रेक करेगा, क्योंकि ये जोन है वो काफ़ी बार टेस्ट हो चुका है। और कोई भी सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस जोन होता है वो यदि काफ़ी बार टेस्ट हो जा, हो जाता है तो वो उसी के अनुसार वीक होता जाता है, यानी उसका ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन आने के चांसेस है वो ज़्यादा रहते हैं। तो सिंपल है दोस्तों, सबसे अच्छा trading setup है bank Nifty में। यदि फ्लैट ओपन होता है तो फिर हम लोग अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। जिस साइड में भी आपको ब्रेकआउट देखने को मिलता है उस साइड में आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पे इजीली 100 से 200 पॉइंट है वो कमा सकते हैं यदि आपको इस जोन में ओपनिंग मिलने के बाद में आपको ब्रेकआउट आता है। तो चलिए देखते हैं Nifty फिफ्टी इंडेक्स में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों मैंने Nifty फिफ्टी इंडेक्स का भी चार्ट यहाँ पे ओपन कर लिया है और सेम आपको दोस्तों देखने को मिलेगा कि Nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी देखिए, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बोला भी था कि Nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी आपको एक डबल टॉप टाइप का पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे एक टॉप लगा है और यहाँ पे एक टॉप लगा है, यानी आपको एक एम टाइप का पैटर्न मिल रहा है। नीचे की साइड में एक ब्यूटीफुल सी ट्रेंड लाइन बन रही थी जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में प्रोवाइड की थी कि इसके नीचे आपको एक अच्छा खासा सेलिंग का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। सेम मार्केट में दोस्तों वैसा ही हुआ जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था। साफ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा था कि एक एम टाइप का पैटर्न बन रहा है, मार्केट को ऊपर जाना है तो ये जो रेजिस्टेंस बनाया है, ये रेजिस्टेंस बनाया है, यदि मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग दिया था इसके ऊपर ब्रेक करेगा तो मार्केट यहाँ पे ऊपर जा सकता है। ये हमारा जो पैटर्न है ये वर्क नहीं करेगा। लेकिन मैंने आपको बोला था कि ये जो मार्केट ने लो बनाया है, यदि मार्केट इसको ब्रेक डाउन कर देता है तो उसके बाद में आपको अच्छा खासा सेलिंग साइड में मोमेंटम मिलेगा और आपके लिए जो टारगेट रहेंगे ये सबसे पहला लो रहेगा, उसके बाद में ये रहेगा और उसके बाद में ये रहेगा। सेम आपको यहाँ पे टारगेट है वो इसी तरीके से देखने को मिले। तो Nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी दोस्तों पहले की जो रेंज थी हमारी, अब ऊपर की साइड में एक रेंज बन चुकी है दोस्तों। 18,200 का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन चुका है, जहां पे मार्केट ने दो बार यहां पे रेजिस्टेंस टेस्ट किया है। और नीचे की साइड में देखिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट फिलहाल बना हुआ है दोस्तों 17,775 का, 17,775 का हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है, जहां पे मार्केट आता है तो मार्केट यहाँ पे कोई भी स्मॉलर टाइम फ्रेम में जैसे कि हेड एंड शोल्डर बनाता है या फिर आपको कोई भी हैमर टाइप की कैंडल देखने को मिलती है, बुलिश कोई भी आपको कैंडल स्टिक्स देखने को मिलता है तो आप लोग बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। 17,775 के आसपास का लेवल हमारे लिए एक सपोर्ट की तरह काम करेगा, जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। सेम दोस्तों bank Nifty में जो मैंने आपको ट्रेडिंग सेटअप बताया है ओपनिंग के लिए, सबसे बेस्ट आपके लिए Nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी रहेगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऊपर की साइड में देखिए 17,936 के आसपास में आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो मैंने एक लाइन ड्रॉ की है और नीचे की साइड में ये एक मैंने लाइन ड्रॉ की है 17,860 के आसपास में। इस जोन के बीच में मार्केट यहाँ पे ओपन होता है, जिस साइड भी ब्रेकडाउन आता है, जैसे कि यहाँ पे नीचे की साइड में ब्रेकडाउन आया तो डायरेक्टली आप लोग 17,775 का टारगेट आप लोग देख सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों ऊपर की साइड में इसका ब्रेकडाउन ऊपर आता है, ब्रेकआउट आता है, तो ऊपर की साइड में आप लोग यहाँ पे 18,000 का लेवल है वो आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। ये लेवल आपको देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि मार्केट में अच्छी खासी सेलिंग हो चुकी है और अच्छा खासा डाउनफॉल आपको देखने को मिल चुका है एक ही दिन में।
तो मार्केट को नीचे ही आना है तो दोस्तों थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट भी आपको यहाँ पे देखना चाहिए कि मार्केट में थोड़ा बहुत छोटा मोटा रिट्रेसमेंट 0.5 का रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिल सकता है कि ऐसा तो नहीं कि मार्केट यहाँ पे सीधा आया और सीधा नीचे चला गया। मार्केट को नीचे गिरना है तो हो सकता है कि मार्केट को थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट भी लेना है। तो मार्केट यहाँ पे इस तरीके से ऊपर जाने के बाद में देखिए मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ और इस तरीके से ऊपर गया हाई एंड लो के फॉर्मेशन में। ऊपर जाने के बाद में आपको इस तरीके की एक ट्रेंड लाइन बनेगा, बनाने का मौका देंगे और उसके बाद में जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है, ये आपको यहाँ पे कंटिन्यू फॉल है वो देखने को मिल सकता है और इसी में आपका प्रॉफिट है वो तेज़ी से बनने के चांसेस रहेंगे। तो इसको आपको कैप्चर करना है। तो ऊपर की साइड में देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट जो हमारे लिए सपोर्ट रहेगा, रेजिस्टेंस रहेगा 18,000 के आसपास में आपको रखना है, 18,000 या फिर 18,030-40 के आसपास, जहां से मार्केट नीचे की साइड में फिर से रिवर्स हो सकता है। यदि मार्केट यहाँ पे इसी जोन में ओपन होता है ऊपर की साइड में तो आपको वेट करना है। यहाँ पे कोई भी जैसे कि आपको शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल देखने को मिलती है, स्मॉलर टाइम फ्रेम में कोई भी नेगेटिव कैंडल स्टिक्स आपको देखने को मिलती है तो आप लोग यहाँ पे सेलिंग साइड के लिए जा सकते हैं। मार्केट ऊपर जाएगा तो दोस्तों अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ में ऊपर जाता है तो ही आप लोग यहाँ पे बाइंग साइड के लिए इंटरेस्टेड रहना है, नहीं तो आपको नीचे की साइड के लिए ही इंटरेस्ट रखना है। सिंपल है दोस्तों, इस जोन के ओपन होने के बाद में ब्रेकडाउन नीचे की साइड में आता है तो सबसे पहला टारगेट आप लोग ये रखोगे और उसके बाद में भी नीचे आता है। देखिए 17,775 के आसपास में मार्केट यहाँ पे आता है, थोड़ा सा साइडवेज होता है और फिर से ब्रेकडाउन करता है तो आप लोग फिर से नीचे की साइड में 50-60 पॉइंट है वो कैप्चर कर सकते हैं Nifty 50 इंडेक्स में भी। तो दोस्तों bank Nifty और Nifty 50 इंडेक्स में हमारा सिंपल सा कल के लिए ट्रेडिंग प्लान है जो मैंने आपको इस वीडियो में शेयर किया है। अब हम देखते हैं कल के लिए बेस्ट intraday stocks जिसमें हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके और प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों हमारा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है हिंडाल्को इंडस्ट्री का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ब्यूटीफुल सा आपको यहाँ पे एक चैनल पैटर्न देखने को मिल रहा है। यहाँ से देखिए इस तरीके से आपको इसी जोन में आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है। ऊपर की साइड में देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है जो मल्टीपल टाइम यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन ने यहाँ पे टच किया है और नीचे की साइड में भी आपको देखने को मिलेगा, सपोर्ट देखने को मिल रहा है। काफ़ी बार मार्केट ने इसी जोन में यहाँ पे चलता हुआ देखने को मिल रहा है। हो सकता है दोस्तों कल के दिन मार्केट की ओपनिंग यहाँ पे देखिए इस ट्रेंड लाइन के नीचे होनी चाहिए, ओपनिंग नीचे होनी चाहिए और वॉल्यूम के साथ में ऊपर की साइड में ब्रेकआउट आना चाहिए, तभी आपको बाइंग साइड के लिए जाना है। यदि मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन होता है तो आपको इसको अवॉइड करना है। मार्केट यदि इस ट्रेंड लाइन के नीचे ओपन होता है उसके बाद में ब्रेकआउट आता है तभी आपको चार सौ पचानवे के ऊपर में आपको बाई करना है। ये जो इसने यहाँ पे हाई लगा रखा है इसके ऊपर में आपको बाई करना है और आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों सबसे पहला टारगेट आप लोग इसके समथिंग आप लोग टारगेट है वो रख सकते हैं 502 या फिर 504 का टारगेट आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। यदि आपको सेलिंग साइड के लिए हिंडाल्को इंडस्ट्री में जाना है तो मार्केट की ओपनिंग देखिए यहाँ पे होने दे, फ्लैट ओपनिंग होने दे, और जो इसकी क्लोजिंग है इसके समथिंग एक लो बनाया है दोस्तों, इसको ब्रेकआउट करता है नीचे की साइड में तो आप लोग सेलिंग साइड के लिए जा सकते हैं। ऊपर की साइड में छोटा सा स्टॉप लॉस एंटर करना है और आप लोग जा सकते हैं। नीचे की साइड में दोस्तों ये जो इसने यहाँ पे लो लगा रखा है यहाँ तक आप लोग टारगेट है वो रख सकते हैं। और जो भी कैंडल दोस्तों यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करती है, फाइव मिनट की कैंडल ब्रेकआउट करती है, यदि वो कैंडल लंबी है तो उसी के नीचे में आप लोग स्टॉप लॉस एंटर कर सकते हैं, और वो कैंडल छोटी है तो आप लोग उससे प्रीवियस कैंडल के लो का आप लोग स्टॉप लॉस एंटर करके और आप अपने रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो के हिसाब से वन रेशियो टू का यहाँ पे ट्रेड प्लान कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों हिंडाल्को इंडस्ट्री में आपको ट्रेडिंग प्लान समझ में आया होगा। अब हम देखते हैं सेकंड इंट्राडे स्टॉक जो है दोस्तों इंफोसिस लिमिटेड का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इंफोसिस लिमिटेड भी आपको यहाँ पे कंटिन्यू देखिए एक ट्रेंडिंग ऊपर की साइड में मार्केट देखने को मिल रहा है, ट्रेंड में चल रहा है। और आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे इसने देखिए यहाँ पे इस तरीके का एक यहाँ पे जो हम बोलते हैं कप एंड हैंडल टाइप का आपको पैटर्न देखने को मिल रहा है। ये कप हो गया और ये एक हैंडल टाइप का आपको यहाँ पे पैटर्न देखने को मिल रहा है। ये एक नीचे की साइड में देखिए लो बनाया है और यहाँ पे भी कल के दिन इसने यहाँ पे क्लोजिंग दी है। प्रीवियस यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था तो ये एक इंपॉर्टेंट हमारे लिए सपोर्ट जोन की तरह काम करेगा। बस कंडीशन ये है दोस्तों कि इसकी जो ओपनिंग है ये इस सपोर्ट के ऊपर में ओपन होना चाहिए, मार्केट इसके ऊपर में ओपन होना चाहिए। जैसे ही यहाँ पे ब्रेकडाउन आता है तो आप लोग यहाँ पे सेल कर सकते हैं। 1540 के नीचे में 5 मिनट की कैंडल सस्टेन होनी चाहिए, तभी आपको उसके ऊपर का यहाँ पे स्टॉप लॉस एंटर करना है। और आप लोग सबसे पहला टारगेट 1530 का रख सकते हैं और उसके बाद में आपका रहेगा दोस्तों ये जो जोन है 1525 के आसपास में आप लोग सेकेंड टारगेट आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। इंफोसिस लिमिटेड को आप लोग कल के दिन जरूर ट्रेड कर सकते हैं फॉर सेलिंग साइड के लिए। और यदि मार्केट को इसमें ऊपर जाना है तो देखिए इसमें यदि ऊपर जाएगा तो सबसे पहले आपको इस तरीके का एक डब्लू टाइप का पैटर्न देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको कोई भी बुलिश कैंडल मिलती है तो आप लोग उसके नीचे का स्टॉप लॉस एंटर कीजिएगा। सबसे पहला टारगेट इस नेक लाइन तक रखना है 1555 तक, और इसको भी ब्रेकआउट करता है तो उसके बाद में आप लोग यहाँ पे 1565 का टारगेट आप लोग ईजिली लेके चल सकते हैं। तो ये पैटर्न यदि बनता है तो हम इसके तरीके का काम करेंगे, नहीं तो दोस्तों आपको सबसे पहला है कि इसकी ओपनिंग होने के बाद में ब्रेकआउट नीचे की साइड के लिए ब्रेकआउट के लिए वेट करना है। थर्ड हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों एमएम का, महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको यहाँ पे देखिए यहाँ से एक अच्छा खासा ऊपर की साइड में मोमेंटम देखने को मिला और फिर से एक चैनल पैटर्न आपको इस तरीके का देखने को मिल रहा है। दोस्तों आपको देखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं इस तरीके का जो भी पैटर्न होता है जो इस तरीके की ट्रेंड लाइन में चलता है उसका ब्रेकआउट हमेशा आपको ऊपर की साइड आने के चांसेस रहते हैं और जब भी ब्रेकआउट आता है तो आपको मोमेंटम है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से देखने को मिलता है।
यानी कैंडल्स की वॉल्यूम दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे की साइड में वॉल्यूम को देखोगे तो वॉल्यूम काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल रही है। और ये स्टॉक दोस्तों मल्टीपल टाइम देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस एक्ट कर चुका है, यहाँ पे रेजिस्टेंस एक्ट कर चुका है और यहाँ पे ले चुका है और यहाँ पे भी ले चुका है। बस कंडीशन ये है दोस्तों कि कल के ट्रेडिंग सेशन में जो ये ओपन होता है महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड, इसकी ओपनिंग इसी जोन में होनी चाहिए, इस ट्रेंड लाइन के नीचे में ओपन होना चाहिए और उसके बाद में ब्रेकआउट आता है तभी आपको बाई करना है। गैप अप ओपन होता है तो आपको इसको अवॉइड करना है, दूसरे किसी भी स्टॉक को आपको ट्रैक करना है। यदि इसकी ओपनिंग इस ट्रेंड लाइन के ऊपर होती है और आपको ब्रेकआउट आता है तो आप लोग यहाँ पे इसका जो भी यहाँ पे इस कैंडल का हाई है इसके ऊपर में आप लोग बाई कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों 1335 का आप लोग फर्स्ट टारगेट आप लोग इस जोन तक ले सकते हैं। सेकंड टारगेट आप लोग यहाँ पे तेरह सौ चौवालीस पैंतालीस तक आप लोग सेकंड टारगेट भी ले सकते हैं। मार्केट यदि फ्लो में ऊपर जाता है तो ये टारगेट आप लोग प्लान कर सकते हैं। यदि आप लोग सेलिंग साइड के लिए जाना चाहते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड में तो आपको सेलिंग साइड के लिए भी मौका मिलेगा दोस्तों। नीचे की साइड में देखिए एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है, जहां पे मार्केट ने इसी जोन के ऊपर में टाइम बिताया और मार्केट यदि इसके ऊपर ओपन होने के बाद में इसको ब्रेकआउट करता है, नीचे की साइड में ब्रेकडाउन करता है, तो आप लोग सेलिंग के लिए भी जा सकते हैं। नीचे की साइड में भी आप लोग वन रेशियो वन या फिर वन रेशियो टू के लिए trade plan Mahindra and Mahindra limited में कर सकते हैं। फोर्थ हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों एनटीपीसी लिमिटेड का, जो एक स्मॉल प्राइस का शेयर है। यदि आपके पास में स्मॉल कैपिटल है और आप लोग सीखना चाहते हैं तो आप लोग एनटीपीसी में कल के दिन ट्रेड कर सकते हैं। लॉजिक ये है दोस्तों, एक ट्रेंड लाइन ब्यूटीफुल सी आपको ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है, जिसमें आपको मल्टीपल टाइम चार बार रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सिंपल है दोस्तों, इसमें आपको एक तो देखिए ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है और एक चीज़ और देखने को मिलेगी यहाँ पे आपको एक हॉरिजेंटल देखिए ऊपर की साइड में ये रेजिस्टेंस जोन भी आपको देखने को मिल रहा है, जहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे देखिए मल्टीपल टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है। तो सिंपल है दोस्तों, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी होगा और इस रेजिस्टेंस जोन का यहाँ पे भी आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। देख कंडीशन इसी में भी सेम रहेगी दोस्तों, यहाँ पे मार्केट की ओपनिंग है वो आपको सेम इस ट्रेंड लाइन के नीचे में ओपन होना चाहिए और उसके बाद में इसका ब्रेकआउट आना चाहिए, तभी आपको इसमें एंटर करना है। यदि मार्केट गैप अप ओपन होता है तो आप लोग इसको अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपका रिस्क है वो थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। तो यदि मार्केट यहाँ पे ओपन होने के बाद में ऊपर की साइड में सस्टेन होता है, फाइव मिनट की कैंडल सस्टेन होती है, तो उसके बाद में आप लोग यहाँ पे ट्रेड में एंटर कर सकते हैं एक सौ छियासठ पॉइंट चालीस के ऊपर में। और आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों, सबसे पहला टारगेट एक सौ सड़सठ पॉइंट पचास का एंड सेकंड टारगेट एक सौ अड़सठ के आसपास आप लोग अपना प्रॉफिट है वो मैक्सिमम बुक कर सकते हैं। तो एनटीपीसी लिमिटेड को भी आप लोग ज़रूर ट्रैक कर सकते हैं। हमारा लास्ट इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों यूपीएल लिमिटेड का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा, इसमें भी आपको एक डबल टॉप टाइप का पैटर्न देखने को मिल रहा है, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में प्रोवाइड किया था। दोस्तों मैंने प्रीवियस वीडियो में इसलिए प्रोवाइड किया था, इसकी क्लोजिंग देखिए इस जोन के आसपास में इसकी क्लोजिंग थी।
और मैंने आपको बोला भी था कि स्टॉक नीचे से देखिए यहाँ पे ऊपर आया, यहाँ पे एक हाई बनाने के बाद में नीचे आया, यहाँ पे एक लो बनाया, उसके बाद में फिर से यहाँ पे एक हाई बनाया और हाई बनाने के बाद में देखिए दोस्तों फिर से इसी तरीके से नीचे आ रहा है। तो यहाँ से इसको ऊपर जाना होता तो इस तरीके से ऊपर चला जाता है, यहाँ पे हाई एंड लो के फॉर्मेशन में ऊपर चला जाता, लेकिन हमने एक ट्रेंड लाइन इस तरीके से ड्रॉ की, इसका ब्रेकडाउन आया और हमारे को ईजिली इस लो तक, ये जो लो बनाया इसके आसपास में हमें यहाँ पे टारगेट देखने को मिला और इसी जोन के आसपास यहाँ पे इसने क्लोजिंग दी है। सेम दोस्तों कल के दिन भी यूपीएल लिमिटेड में आप लोग ट्रेड में ट्रेड कर सकते हैं। सिंपल रहेगा दोस्तों, नीचे की साइड में ये जो लो है और यहाँ पे एक सपोर्ट है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक सपोर्ट लाइन ड्रॉ कर रखी है। मार्केट इसकी ओपनिंग है वो यहाँ पे इसके ऊपर होनी चाहिए, सपोर्ट लाइन के ऊपर होनी चाहिए। उसके बाद में फाइव मिनट की कैंडल जैसे ब्रेक करती है नीचे की साइड में तो आप लोग यहाँ पे सात सौ सैंतीस के नीचे में जैसे सस्टेन होता है उसके बाद में आप लोग सेलिंग साइड के लिए जा सकते हैं। सबसे पहला टारगेट ये जो है सात सौ बत्तीस एंड सेकंड टारगेट आपके लिए रहेगा दोस्तों ये जोन सात सौ अट्ठाईस के आसपास में आप लोग मैक्सिमम प्रॉफिट आप वो बुक कर सकते हैं, या फिर मार्केट फ्लो में ज़्यादा नीचे गिरता है तो आप लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। सो ये है दोस्तों Nifty और bank nifty की simple C analysis in best intraday stocks जिसे आप कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके और प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं और आप लोग सीख सकते हैं। सो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।